राधे राधे दोस्तों, आज हमने बनाया है आलू, बैगन और हरी मिर्च का stuff, जो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। The hectare Lucknow site पर आप जाइए और विजिट ज़रूर से ज़रूर करिए और आप अपने जो भी प्रॉपर्टी है आप उसको सेल एंड परचेज करने के लिए ज़रूर ज़रूर डालिए। देखिए, मैं कुछ मसालों को रोस्ट कर रही हूँ, जिसमें से हमने एक चम्मच जीरा लिया है और चार चम्मच लिया है पचफोरन। पचफोरन आप किसी भी ग्रॉसरी के दुकान पर जाएंगे तो आपको बड़े ही आसानी से मिल जाता है। और इसके साथ ही हमने पांच लाल मिर्च ले लिया है। इन सबको हम साथ में रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करते समय आप एक बात ध्यान देना कि रोस्ट बहुत ज़्यादा नहीं करना है, केवल थोड़ा रोस्ट करिएगा, नहीं तो ये मसाला बहुत जल्दी जल जाता है। हल्का सा कलर चेंज होगा और खुशबू आने लगती है, तो इसका मतलब आपका मसाला रोस्ट हो चुका है। देखिए, मेरा मसाला लगभग रोस्ट हो चुका है। अब मैं फ्लेम को बंद कर देती हूँ। बस अब इसके बाद हमें इंतज़ार करना है कि ये मसाला थोड़ा सा ठंडा हो जाए। देखिए, थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो चुका है, इसका मतलब हमारा मसाला अच्छे तरीके से रोस्ट हो चुका है। अगर आपको वीडियो थोड़ा भी पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर से ज़रूर करिए। देखिए, मैंने इसको जार में डाल दिया है। इन सब मसालों को अब एक साथ हम ग्राइंड कर लेंगे। जो आज मैं ये बनाने जा रही हूँ stuff, ये stuff खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है और दूसरी बात है कि ये पेट के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि इसमें जो हमने पचफोरन वाले जो मसाले डाले हैं ये सब पेट के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और दूसरी बात कि इसको बनाने में कोई बहुत ज़्यादा ऑयल का यूज़ नहीं होता है, इसलिए ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। देखिए, हमने जो मसालों को रोस्ट किया तो उसमें हमने एक चम्मच नमक डाल दिया, थोड़ा सा सरसों का तेल डाल दिया। इसके बाद हमने डाला है एक चम्मच खटाई, मैंगो पाउडर, जो ड्राई मैंगो पाउडर होता है वो हमने डाल लिया है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं, क्योंकि जो खटाई होता है उसके कुछ कुछ टुकड़े देख दिख रहे होंगे आपको, गोले गोले बड़े बड़े टुकड़े टाइप के हैं, तो उसको हम अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। आधा चम्मच हमने इसमें डाल दिया है लाल मिर्च, वन फोर्थ टेबल स्पून के करीब हमने डाल दिया है हल्दी और थोड़ा सा गरम मसाला। अब हम इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सरसों का तेल उतना डालना है जिससे ये मसाला हमारा अच्छे से मिक्स हो जाए। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमने आलू को पील कर लिया है और उसको हम पानी में डाल करके पाँच मिनट के लिए हम आलू को माइक्रोवेव कर रहे हैं। और अगर आपके पास माइक्रोवेव ना हो तो आप गरम खौलते हुए पानी में पाँच मिनट के लिए ढक करके अपने आलू को पका लीजिए। देखिए, बैगन को हम हमने धुल करके रख लिया है, लंबा वाला पतला वाला बैगन है, उसे अच्छे से धुल लिया है और धुल करके अब हम इसे काट रहे हैं। कट इस तरीके से लगाना है। देखिए, बीच में से हमने बैगन को कट किया है और पूरा नीचे तक कट नहीं करना है। नीचे का थ्री अपॉन फोर पार्ट मतलब बैगन का आपको कट करना है और नीचे का थोड़ा सा पोर्शन आपको कट नहीं करना है, जिससे बैगन पूरा पूरा अलग अलग ना हो। देखिए, किनारे का भाग है ये पूरा कट नहीं हुआ है। अब हम इसमें कम से कम आधा चम्मच के करीब मसाला इसमें डालते हैं और फिर डालने के बाद हम इसे अच्छे से अपने उंगलियों के माध्यम से दबा दबा करके मसाले को बैगन में भरते हैं। देख लिया आपने मैंने किस तरीके से भरा। देखिए, हमने थोड़ा सा मसाला उसके अंदर डाल दिया है और फिर उसके बाद हमने अपने उंगलियों की सहायता से दबाते हुए बैगन को अच्छे से stuff कर लिया है। इसमें मसाला जब आप अच्छे से stuff करके डालते हैं तो ये बहुत ही अच्छे से तैयार हो जाता है। और मसाला बनाते समय आपको एक बात ध्यान देना है कि मसाले में नमक थोड़ा सा तेज़ होना चाहिए, क्योंकि बैगन और आलू में तो किसी भी तरीके का कोई भी नमक नहीं होता है, तो इस मसाले का ही फ्लेवर पूरे बैगन और आलू में आता है। इसलिए थोड़ा सा अगर हम मसाले में नमक थोड़ा तेज़ रखेंगे तो वो हमारा बहुत चटपटा सा अच्छा फ्लेवर आता है। देखिए हमने एक चम्मच के करीब सरसों का तेल पैन में डाल दिया है। अब इस तेल को हमें गर्म होने देना है। गर्म होने के बाद हम देखिए एक एक करके सारे बैगन को हम इस कढ़ाई में अच्छे से सजा करके रख दे रहे हैं। यहाँ पर एक बात और ध्यान देना है कि जो मसाला जहाँ पर है, मसा मतलब जो कट वाला पोर्शन है वो हमेशा ऊपर रहता है। वो अगर पैन में नीचे के साइड जाएगा तो सारा मसाला हमारा बाहर आ जाता है। और ग्रीन चिली को हमने इधर उधर डाल दिया है। अब देखिए हमने पाँच मिनट माइक्रोवेव करने के बाद हमारा आलू जो है पक करके एकदम से तैयार हो गया। अब देखिए आलू को भी हम ठीक उसी तरह काटते हैं जैसा हमने बैगन को काटा था। बस बैगन में हम एक कट काटते हैं और आलू में हम दो कट काटते हैं। प्लस का साइन आलू में हम ऊपर बना देते हैं और इसमें भी पूरा पूरा नीचे कट नहीं किया जाता है, मतलब थोड़ा पार्ट नीचे का छोड़ दिया जाता है जिससे कि सारे आलू के टुकड़े जो हैं वो अलग-अलग ना हो। देखिए इस तरीके से आलू को कट किया जाता है। और फिर आलू को हमने बॉयल इसलिए थोड़ा सा कर दिया, थोड़ा पका इसलिए दिया क्योंकि ऐसा करने के बाद आलू का stuff बहुत जल्दी बन करके तैयार हो जाता है। देखिए हम आलू में बड़े आराम से मसालों को भरते हैं क्योंकि अगर थोड़ा भी जल्दबाजी करो तो ये सारे मतलब टुकड़े अलग-अलग हो जाते हैं। इसलिए हम बड़े प्यार से हम इसमें सारे मसालों को भर रहे हैं। और आलू को अगर आप बिना बॉयल किए हुए अगर उसका stuff बनाएंगे तो वो टाइम बहुत ज़्यादा लेता है, क्योंकि इतना बड़ा-बड़ा आलू का टुकड़ा बिना ऐसे ही पकाना होता है ढक ढक करके कम से कम तेल में। इसलिए एक ये बहुत ही सीक्रेट मतलब तरीका है कि आप हल्का सा आलू को बॉयल कर लो, हल्का सा मतलब पका लो आलू, तो ये बहुत ही अच्छे से और बहुत झटपट रोस्ट होकर के तैयार हो जाता है। इसका bharava बहुत जल्दी तैयार हो जाता है। देखिए इस तरीके से हमने आराम से उंगलियों के माध्यम से बड़े ही प्यार से हमने आलू को भी पूरा stuff कर लिया। अब देखिए हमारे यहाँ पर बैगन को हमें और फ्लेम एकदम स्लो फ्लेम में हमें ये bharava बना करके तैयार करना है, stuff बनाया जाता है। अब देखिए हम मतलब कि जो बैगन का जो पोर्शन है थोड़ा उसका हम पोजीशन चेंज कर दे रहे हैं, लेकिन जो मसाले वाला पार्ट है वो एकदम नीचे पैन में नहीं आता है। साइड साइड हम ऐसा कर रहे हैं कि साइड में मतलब हमारा मसाला है, नीचे की साइड अगर हमारा मसाला चला जाएगा तो फिर बैगन अच्छे से, बैगन का सारा मसाला बाहर आ जाता है। अब हमने बैगन को एक साइड में कर लिया। अब हम इसमें जो आलू को हमने जो stuff करके रखा था, अब उस आलू को हम इसमें देखिए कढ़ाई में एक तरीके से सजा देते हैं। एक के ऊपर भी एक अगर आप stuff को रख करके पैन में रख देते हैं तो भी हमारा बड़ी आसानी से तैयार हो जाता है। देखिए एक चम्मच तेल में कितने आसानी से हमारा ये इतना ढेर सारे stuff बन करके तैयार होगा। कम से कम दस से पंद्रह मिनट बहुत स्लो फ्लेम में हमें अलट पलट करके बहुत ही अच्छे से पकाना पड़ता है और हमारा देखिए stuff बहुत ही अच्छे से अच्छा बन करके तैयार हो गया है। आप अपने घर के बड़े बुजुर्गों को ये बना करके खिलाइएगा, तारीफ़ करते आपकी नहीं थकेंगे। और ये इतना अच्छा लगता है खाने में कि हमारा जो खाने का डोज है ना, वो तो पक्का डबल ही हो जाता है। देखिए चाकू के माध्यम से हम चेक कर रहे हैं, बड़े ही आसानी से चाकू अंदर चला जा रहा है। हमारा सारा stuff बन करके अब तैयार हो गया है। अगर आपको हमारा वीडियो थोड़ा भी पसंद आया तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर से ज़रूर किया करिए। आपके हम बहुत ज़्यादा आभारी रहेंगे। देखिए हमारा stuff बहुत ही अच्छे से तैयार हो गया है। और दूसरी बात stuff की खासियत ये होती है कि आप stuff को अच्छे से चार से पाँच दिन तक बड़े आसानी से स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं। बस पानी का कोई भी हाथ होत इसमें नहीं लगना चाहिए। बहुत।